यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। godlywood studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। भोलानाथ परम पिता परमात्मा शिव को ट्रुथ अर्थात सत्य भी कहते हैं और इसीलिए वह अपने समान भोले और सच्चे बच्चों पर सहज ही प्रसन्न हो जाते हैं। परंतु देखा जाता है कि कई बार इंसान अपने अंदर की पुरानी फितरत के कारण परमपिता परमात्मा से भी चतुराई करने लगता है, जानी जाननहार से भी छिपाने का प्रयास करता है। आध्यात्मिक मार्ग में सच्चाई, सफाई और सरल स्वभाव की वास्तविक परिभाषा और महत्व क्या है, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा जानेंगे। महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
जैसे पिछले एपिसोड में हम बात कर रहे थे 30 मार्च 2000 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है मन को दुरुस्त रखने के लिए बीच-बीच में 5 सेकंड भी निकाल कर मन की एक्सरसाइज करो। वैसे पिछले एपिसोड में हमने जाना कि 5 स्वरूपों की ड्रिल से हम अपने मन को शक्तिशाली कैसे बनाएं और सच्चाई और सफाई का आध्यात्मिक जीवन में क्या महत्व है। महावाक्यों को आगे बढ़ाते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि कई बच्चे कहते हैं, कहते नहीं हैं तो सोचते हैं, कोई कोई आत्मा को बहुत सहयोग मिलता, ब्राह्मणों का भी मिलता, बड़ों का भी मिलता, परमात्मा का भी मिलता, हमको कम मिलता है। कारण क्या? बाप तो दाता है, सागर है, जितना जो लेने चाहे परमात्मा के भंडार में ताला चाबी नहीं है, पहरेदार नहीं है। बाबा कहा जी हाजिर, बाबा कहा लो, दाता है ना, दाता भी है और सागर भी है, तो क्या कमी होगी? इन्हीं दो बातों की कमी होती है, एक सच्ची दिल, साफ दिल हो, चतुराई नहीं करो। सब परमात्मा से कैसे चतुराई करते हैं, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
बाबा कई बच्चों के आंतरिक स्थिति को भी देखते हैं, कई अंदर अंदर सोचते हैं कि कोई कोई को तो बहुत अच्छा सहयोग मिल रहा है, सबका सहयोग मिलता है, बाबा का भी मिलता है, परिवार का भी मिलता है, बड़ों का भी मिलता है, हमें कम मिलता है। तो परमात्मा कहते, परमात्मा को तो सागर कहते हैं, वो तो दाता है, सबको समान रूप से देता है, लेने वाले नंबरवार हो जाते हैं।
यहाँ पर परमात्मा कह रहे हैं बच्चे कई बार चतुर बनते हैं, परमात्मा से सब कुछ लेना चाहते हैं, लेकिन जो अंदर की सच्चाई है, जो बाबा के आगे अपनी स्पष्टता है, वो स्पष्ट नहीं होते, इसलिए लेने में नंबर बन जाते हैं। वो तो दाता है, सबको समान रूप से देता है और सागर है, जितना लेना चाहे हम ले सकते हैं, लेकिन कोई कोई बहुत चतुराई से चलते हैं, जो अंदर है, अंदर और बाहर समान रूप नहीं है, कहते कुछ हैं करते कुछ हैं। कभी आत्माओं से लेने की इच्छा रखते हैं, कभी परमात्मा से लेने की इच्छा रखते हैं। परमात्मा कहते हैं चतुराई बच्चे जो करते हैं, इसके कारण उनको ये लगता है कि इनको अधिक मिलता है, मुझे कम मिलता है।
तब कई बार इंसान को खुद ही पता नहीं होता कि मैं चतुराई कर रहा हूँ, तो उस एहसास को कैसे जागृत करें?
वो परमात्मा खुद ही उनको स्पष्ट बता रहे हैं कि बच्चे ये जो कह रहे हो, आप कहते कुछ हो करते कुछ हो, यही एक चतुराई है। अंदर बाहर की आपकी सफाई नहीं है, सच्चाई नहीं है। अगर सच्चाई सफाई है तो सब कुछ अपने आप प्राप्त हो जाएगा। बाबा शब्द ही कहना माना सब खजाने प्राप्त कर लेना, लेकिन कहते हैं ऊपर ऊपर से बाबा और अंदर से कोई देहधारी को याद करते हैं, कहीं ना कहीं दूसरी जगह संबंध जुटा हुआ है, पता नहीं चलता है। लेकिन परमात्मा कहते हैं डबल, एक हाथ में डबल लड्डू लेना चाहते हैं, परमात्मा से भी मांग रहे हैं, उनसे भी लेना चाहते हैं और आत्माओं पर भी ध्यान जा रहा है। अगर सच्चे दिल से कोई मेरा बाबा मीठा बाबा कहेगा तो उसे अपने सब प्राप्तियां अपने आप हो जाएंगी, उसको मांगने की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन उसमें सच्चाई की कमी है, ऊपर ऊपर से बाबा बाबा कह रहे हैं और अंदर से कहीं देहधारियों से रिश्ता रखा हुआ है।
इससे पता चलता है कि निश्चय की कमी है।
निश्चय की कमी भी है, लेकिन ये समझते हैं कि वो तो निराकार है, अंदर से एक भावना ये रहती है वो निराकार है, वो कैसे देगा, देने के लिए साकार में तो कोई चाहिए।
हम्म हम्म।
कैसे वो साकार में आकर के अपने बच्चों के द्वारा करा रहे हैं, उसमें निश्चय की भी कमी है, भावना की भी कमी है।
जी, परमात्मा कहते हैं कि एक संस्कार या नेचर कहो, नेचर तो हर एक की अपनी अपनी है, लेकिन सर्व का स्नेही और सर्व बातों में संबंध में सफल, मनसा में विजयी और वाणी में मधुरता तब आ सकती है जब इजी नेचर हो, अलबेली नेचर नहीं हो। अलबेलापन अलग चीज है, सब अलबेली नेचर, इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
एक है इजी नेचर, एक है अलबेली नेचर, दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। इजी स्वभाव में है, कहीं पर भी अपने को मोल्ड कर सकता है, लेकिन जो अलबेला होता है वो कोई बात पर ध्यान नहीं देता।
जो बात कही जा रही है, जो बात करनी है, अगर हमारा उस पर फुल अटेंशन नहीं है तो इसको अलबेलापन कहा जाता है। जो करना चाहिए उसमें कर लेंगे, हो जाएगा, समय पड़ा है, कई बातें हम अंदर अंदर सोच करके अलबेले बन जाते हैं। इजी नहीं है। इजी जो होते हैं मोड़ लेते हैं, जैसा समय, जैसी परिस्थिति, जैसे व्यक्ति सामने आते हैं, वो सरल नेचर होने के कारण उसी अनुसार अपने को ढाल लेते हैं। कर लेंगे, हो जाएगा, अभी किसने किया है, इस प्रकार की भाषा का प्रयोग करते हैं। ये अलबेली नेचर जो है वो परमात्मा से भी अधिकार लेने नहीं देती।
मतलब एक होता है अलबेली नेचर, दूसरा है कि कई बारी देह अभिमान, ईगो होता है इंसान का कि उसे लगता है कि मैं क्यों करूं।
नहीं, अलबेली नेचर अलग है, देहमान की नेचर अलग है, उसके अंदर अहम भाव होता है, अलबेलापन नहीं होता, अहम होता है कि मैं तो सब जानता हूँ ना, मुझे कौन डायरेक्शन दे सकता है, मुझे सब अनुभव है।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
तो वो अपने अंदर का अभिमान है, वो अभिमान के कारण वो कोई की बात स्वीकार ही नहीं करता, वो अलबेला नहीं है, उसको अपना अनुभव का नशा है, इसलिए वो मिक्स नहीं हो पाता है, इसलिए परमात्मा से लेने से वंचित हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म। जी। परमात्मा इसलिए कहते हैं कि इज़ी नेचर उसको कहा जाता है जैसा समय, जैसा व्यक्ति, जैसा सरकमस्टांस, उसको परखते हुए अपने को इजी कर देवे। इजी अर्थात मिलनसार। टाइट नेचर बहुत टू मच ऑफिशियल नहीं, ऑफिशियल रहना अच्छा है लेकिन टू मच नहीं। और समय पर जब समय ऐसा है उस समय अगर कोई ऑफिशियल बन जाता है तो वह गुण के बजाय उनकी विशेषता उस समय नहीं लगती। तो सब ये एक तीसरा नेचर है, ऑफिशियल नेचर, इसको भी थोड़ा स्पष्ट करें।
कई बहुत ऑफिशियल रहते हैं, उनसे कोई मिलने आएगा तो भी बात करने में डर लगता है, पता नहीं बोलूं क्या रिस्पॉन्ड मिलेगा, सुनेंगे या नहीं सुनेंगे।
हम्म।
तो परमात्मा कहता है ऐसी टाइट नेचर जो है वो भी संगठन में चलने नहीं देती, वो कईयों को बहुत नुकसान पहुंचा रही है। इजी नेचर चाहिए, मिलनसार चाहिए, नियम और मर्यादाओं में टाइट जरूर रहना चाहिए, लेकिन ऐसे ऑफिशियल नेचर न बना लें जो लोग हमारे सामने आने से भी कतराएं, डरें, पता नहीं इनसे हम बात करेंगे तो क्या से रिस्पॉन्ड मिलेगा। तो परमात्मा हम सबको कह रहे हैं नियम और मर्यादाओं में स्ट्रिक्ट रहना चाहिए, इतने सीरियस न बन जाएं, इतने टाइट न हो जाएं, लोग हमसे डरने लगे, हमारे सामने भी ना आना चाहें।
हम्म।
इसलिए इस नेचर पर बहुत ध्यान देना, नहीं तो ये एक कमी महसूस होती है। लोगों को लगता है कि इनको अपना नशा है, अहंकार है, हैं सीरियस, अपने मर्यादाओं में, नियमों में पक्के हैं, लेकिन कईयों को वो लगता है कि ये बहुत टाइट रहते हैं, इनके बहुत स्ट्रिक्टनेस है, उनके सामने समीप नहीं आना चाहते, उनसे मिल करके लोग चलना नहीं चाहते, किनारा कर लेते, डर के मारे कोई सेवा मिलेगी तो कर लेंगे, लेकिन जैसे मजबूरी से करेंगे, अपना समझ करके नहीं कर पाएंगे।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। परमात्मा आगे कहते हैं अपने को मोल्ड कर सके, मिलनसार हो सके, छोटा हो बड़ा हो, बड़े से बड़ेपन में चल सके, छोटे से छोटेपन में चल सके।
साथियों में साथी बन के चल सके, बड़ों से रिगार्ड से चल सके, इजी मोल्ड कर सके। शरीर भी इजी रखते हैं ना, तो जहाँ भी चाहे मुड़ जाते हैं, और टाइट होगा तो मुड़ नहीं सकेगा। अलबेला भी नहीं, इजी है तो जहाँ चाहे इजी हो जाए, अलबेला हो जाए नहीं। परमात्मा ने कहा ना इजी हो जाओ तो इजी हो गए, ऐसे नहीं करना। इज़ी नेचर अर्थात जैसा समय वैसा अपना स्वरूप बना सके। बस अब इजी के इन डिफरेंट मायनों को आप थोड़ा स्पष्ट करें।
इसमें ब्रह्मा बाबा की प्रैक्टिकल ऐसे जीवन थी।
जी।
कोई बाबा के सामने बुजुर्ग आते थे तो बाबा उनके साथ डांस करने लगते थे, ये हमारे हमजिन्स आ गए हैं।
हम्म।
कोई बच्चे आते थे तो बच्चों के साथ बच्चे बन करके उनसे रूह रिहान करते थे, बातें करते थे, उनको अपनेपन की अनुभूति कराते थे। कोई समान रूप में आ गए तो सखा के रूप में, जैसे समानता के रूप में, साथी के रूप में उनसे व्यवहार किया। तो बहुत इजी नेचर, ऐसे नहीं मैं तो भगवान का रथ हूँ, मैं इनके साथ ऐसे कैसे कर सकता हूँ। हर जगह पर अपने आप को सब बच्चों के साथ मिक्स कर लिया। इसके कारण वो सबके बाबा बन गए।
हम्म।
चाहे बच्चा है वो भी कहता मेरा बाबा, बुजुर्ग आता है वो भी कहता मेरा बाबा, जवान कोई आता वो भी कहता मेरा बाबा। तो बाबा की नेचर इजी थी, अलबेली नहीं थी। हर एक बच्चे के साथ बच्चा बन करके, बड़ों के साथ बड़ा बन करके और अपने से बड़ों को रिस्पेक्ट दे करके बाबा ने प्रैक्टिकल करके दिखाया। ऐसे ही बाबा कह रहे हैं इजी बनो, अलबेले नहीं बनो और इतने टाइट नहीं रहो जो आपसे लोग दूरी बढ़ा लें, आपके समीप ना आना चाहें। तो इजी बनो, अलबेले नहीं बनो।
हम्म, कई बार इंसान सोचता है कि ऑफिशियल नहीं, उसे रॉयल्टी कह देता है इंसान की रॉयल हैं हम, तो इसीलिए हम हर एक के साथ बार-बार मिक्स नहीं होते हैं।
नहीं, वो रॉयल्टी अलग चीज़ है। रॉयल्टी तो चलन से, बोल से, उसके चेहरे से दिखाई देती है, उसके हाव भाव से पता चलता है रॉयल है, मुस्कुरा करके बात तो करेगा।
जी, जी, जी।
ऑफिशियल रहता है लेकिन कोई आ जाएगा। हमारी दादी जी की बहुत अच्छी विशेषता थी, दादी जी के सामने कोई भी आता था, इतनी बड़ी हस्ती होते हुए भी मुस्कुरा करके कैसे हो, ठीक है, कुछ आवश्यकता हो तो बताना, ना इतना प्यार से बात कर लेना।
जी। हम्म।
अपने नियम मर्यादाओं में तो टाइट थी और इजी नेचर थी, लेकिन सबके साथ रॉयल नेचर होने के कारण सबकी दिल लिया, सबको अपनेपन की अनुभूति कराई, वो रॉयल्टी है।
जी।
लेकिन ऐसे नहीं हम बैठे हैं ऑफिशियल हैं तो हम रॉयल हैं, रॉयल और ऑफिशियल नेचर को नहीं कहा जाता है।
जी, जी, जी। परमात्मा आगे कहते हैं कि परमात्मा साफ दिल उसे कहते हैं जिसमें स्वभाव, संस्कार, बोल, मनसा संकल्प।
जरा भी पुराना किचड़ा नहीं हो। मतलब साफ दिल की इस परिभाषा को स्पष्ट करें।
साफ दिल जिनकी है उनका अंदर बाहर एक जैसा रहता है, व्यवहारिक जीवन उनका ऐसा हो जाता है, बोलचाल में भी ऐसे लगता है। कोई भी प्रॉब्लम, साफ दिल है तो हर एक अपनेपन की फीलिंग आती है उसको, उनको लगता है कि सब हमारे हैं, मेरेपन है। अगर साफ दिल नहीं है, अंदर एक है बाहर दूसरा है, सच्चाई सफाई नहीं अंदर की, तो लोगों को उसके हाव भाव से पता चल जाता है कि ये बोल तो कुछ रहे हैं लेकिन अंदर लगता है कुछ और है, मिक्स है। परमात्मा चाहते हैं कि जो भी बच्चे बाबा के हैं ऐसे साफ दिल बने, उनके अंदर कोई भी प्रकार का स्वभाव, संस्कार, किसी भी प्रकार के व्यर्थ का कीचड़ा अंदर न हो, सबके प्रति एक समान दृष्टि हो, सबके विशेषताओं को हम ध्यान दें, उनको नोट करें।
हम्म।
हर एक की अपनी अपनी विशेषताएं हैं। सामने आने वाली आत्मा की अगर हम विशेषताएं देखते हैं तो हम उनको अपनेपन की फीलिंग आती है, उनको लगता है इनसे बात करने से कुछ हमें प्राप्ति होगी। तो परमात्मा कह रहे हैं कोई भी बच्चे आए देश और विदेश के, जब सामने आए तो हर एक के अंदर से निकले मैं ओके हूँ। लेकिन ओके तभी रह सकता है जब अंदर बाहर साफ है, सच्चा है, कोई भी प्रकार का किसी के प्रति भी व्यर्थ का किचड़ा अंदर नहीं रखा है।
हम्म। बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं, सदा एक रस खुशनुमा चेहरा हो, जो भी देखे उसे रूहानी खुशी की अनुभूति हो। यह सेवा का साधन है। चेहरे पर रूहानी खुशी हो, साधारण खुशी नहीं, रूहानी खुशी। फेस चेंज नहीं हो, जैसे एक रस स्थिति वैसे ही एक रस चेहरा हो। तो चेहरे द्वारा ईश्वरीय सेवा करने की इस विधि को स्पष्ट करें।
बहुत सुंदर विधि है। अगर कोई का एक रस मुस्कुराता हुआ खुशनुमा चेहरा है तो उसके सामने जाते ही अच्छे अच्छे अनुभव होते हैं, लोग बहुत समीप आते हैं, मिलना चाहते हैं, कुछ सुनना चाहते हैं। लेकिन अभी अभी हम किसी के साथ हंस रहे हैं, बहल रहे हैं, बातें कर रहे हैं और कोई दूसरा आ जाता है तो हम सीरियस हो जाते हैं, चेहरा बदल देते हैं।
हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं आंतरिक स्थिति भी तुम्हारी एक रस चाहिए और अंदर की स्थिति का दर्पण आपका चेहरा है। अगर स्थिति एक रस है, खुशनुमा है, अंदर से प्रसन्नचित्त है, कोई भी प्रकार की व्यर्थ बातें अंदर नहीं चल रही हैं, तो चेहरे पर वो जो रूहानियत है, उसकी मुस्कुराहट है, उसका प्रभाव लोगों पर पड़ता है। वो देख कर के लोगों को लगता है ये कहीं अलग हैं, अलग लोग हैं, कितना हर्षित हैं, कितना अंदर से प्रसन्नचित्त रहते हैं और कोई भी प्रकार के मन से, मन के वाइब्रेशन चेहरे पर आते हैं और वो चेहरे से उनको अच्छी अनुभूतियाँ होने लगती हैं, अपनत्व की फीलिंग आती है, देखते ही लगता है ये मेरे हैं।
परमात्मा कह रहे ये सेवा का बड़ा अच्छा साधन है, लेकिन वो चेहरा खुशनुमा एक रस रहना चाहिए। कभी किसी के साथ बहुत खुशी से बात करें, प्रसन्न होकर के करें और किसी से ऑफिशियल होकर के करें तो एक रस स्थिति नहीं है, एक रस चेहरा नहीं है।
हम्म, दादियों का जैसे होता था।
हमेशा जो भी आ जाए सबके साथ एक जैसा व्यवहार किया उन्होंने।
बिल्कुल, परमात्मा की कहते हैं कि चाहे कामकाज भी कर रहे हो, सर्विस का बहुत टेंशन हो, लेकिन चेहरे पर खुशी हो, फिर आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। एक घंटा बोलने के बजाय अगर आपका रूहानी मुस्कान का चेहरा होगा तो वह एक घंटे के बोलने की सेवा एक सेकंड में करेगा, क्योंकि प्रत्यक्ष को प्रमाण देने की आवश्यकता नहीं होती है। बस अब इस ईश्वरीय सेवा को थोड़ा स्पष्ट करें।
कई बार जब हमारे पास बहुत सारी सेवाएं आ जाती हैं तो सेवाओं का बोझ चेहरे पर दिखाई देने लगता है, टेंशन पैदा हो जाता है। कोई आएगा, बात नहीं करेंगे, उसकी तरफ देखेंगे नहीं, उसको कहेंगे चलो चलो ठहरो, अभी मेरे पास बहुत काम है, मैं बहुत बिजी हूँ। ऐसा दिखाते हैं जैसे इनके पास सब कुछ बोझ आ गया, सब प्रकार का टेंशन लेके बैठे। लेकिन जो रूहानियत में रहते हैं, जिनका चेहरा रूहानी प्रसन्नता से प्रसन्न खुशनुमा है, उसका काम भी बहुत जल्दी हो जाता है, सबका सहयोग मिल जाता है। खुद भी बुद्धि क्लीन है, क्लियर है, तो एक घंटे का काम पाँच मिनट दस मिनट में भी हो जाता है। और साथ साथ अगर वो मुस्कुराता है, सबसे प्यार से बात करता है, तो सब उसके सहयोगी बन जाते हैं।
हम्म, हम्म।
कोई भी काम हम करें तो लाओ मैं भी आपको मदद करूँ, मुझे भी दे दो, मैं भी कर देता हूँ, तो सबका साथ मिल जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
इसलिए परमात्मा कहते हैं एक घंटे का काम अगर आपके चेहरे पर रूहानियत है, मुस्कुराहट है, अपनत्व की भावना है, तो आपका काम तो एक घंटे का पाँच मिनट में हो जाएगा, सब सहयोगी बन जाएंगे।
बिल्कुल।
और खुद भी एक बुद्धि की लाइन क्लियर है, क्लीन है, तो बड़े-बड़े कार्य भी बहुत सहज रीति से संपन्न हो जाते हैं।
हम्म, इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि जो भी मिले, जैसा भी मिले, गाली देने वाला मिले, इंसल्ट करने वाला मिले, इज्जत ना रखने वाला मिले, मान शान न देने वाला मिले, लेकिन आपका एक रस चेहरा, रूहानी मुस्कान, मतलब ये कैसे संभव हो सकता है?
ये बहुत आंतरिक स्थिति पर निर्भर करता है।
जी।
जब हम हर बात में अपने आप को प्राम कर लेते हैं इन बातों से, मान, नाम, शान, ये मुझे कम से कम ठीक बात तो करे, ये मेरी महिमा नहीं करता है तो कम से कम बात तो ठीक करे, प्यार से मिले, तो अंदर की कामनाएं अगर नहीं है, तो हम इन बातों का सामना कर सकते हैं। कोई से कोई चीज़ की हद की कामना नहीं है। परमात्मा ने अपने बच्चों को इतना दिया है, अखुट दिया है, अगर उसकी प्राप्तियों के नशे में हम रहते हैं, सब कुछ इतना मान शान, परमात्मा ने इतना पद पोजीशन सब दे दिया, ये आत्माएं मुझे क्या देंगी? ठीक है, अगर व्यवहार हमारे से ठीक करें तो ठीक है, नहीं करते हैं तो उनका वो हिसाब किताब, उनका ये पार्ट है। तो जब ज्ञान अंदर से इमर्ज रहता है तब हम उस रूहानियत की खुशी में रह सकते हैं, और अगर नहीं है मूड खराब करेंगे, फीलिंग आ जाएगी। ज्ञान की कमी होने के कारण मेरा मूड भी उसके समान खराब हो जाएगा। वो
तो कुछ भी हो, बात मन में तो आ ही जाती है कि मैंने तो कुछ किया ही नहीं, पर उसके बाद भी उसका मेरे प्रति ये दृष्टिकोण क्यों है?
आएगी भले, लेकिन उसका प्रभाव नहीं डालेगी। कई बातें ध्यान पर आती हैं कि मैंने इससे बात किया, इसने आज ऐसे क्यों किनारा करके चला।
हम्म।
अपने ऊपर ध्यान जाना चाहिए और ही कोई ऐसी गलती तो नहीं मेरी है, लेकिन मूड खराब कर लें, अपनी स्थिति बिगाड़ लें उसके कारण, इसने ठीक बात नहीं किया, इसने मेरी इंसल्ट कर दिया, इसने मेरा नाम बदनाम कर दिया।
हम्म।
कई बार हम उसके प्रति अपना और ही दृष्टिकोण बिगाड़ लेते हैं अपनी करेक्शन करने की बजाय। मान लो कोई कारण से उसने ऐसा किया है तो कुछ तो मेरे अंदर होगा, हम अपनी करेक्शन नहीं करते हैं, लेकिन उसके प्रति नफरत की भावना पैदा कर लेते हैं कि इसका व्यवहार मेरे से ठीक नहीं है। तो परमात्मा कहता है अपनी स्थिति अगर अच्छी है, अगर हम बिल्कुल ठीक नियम मर्यादाओं पर चल रहे हैं और हमने किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया है, तो हम किसी की परवाह क्यों करें।
हम्म।
अगर हमारी ऐसी स्थिति रहती है तो उसका एक दिन प्रभाव पड़ेगा।
बिल्कुल।
और अगर हम पहले से अपसेट हैं अंदर से और फिर कहते हैं इसने मुझे रिस्पेक्ट नहीं दिया, इसने ठीक मुझे देखा नहीं, मेरे से बात नहीं किया, तो और ही हम अपनी स्थिति को ख़राब कर लेते हैं।
हम्म।
इसलिए परमात्मा कहता है अपनी स्थिति को बिगाड़ो मत, खराब मत करो, अपने अंदर की एक रस स्थिति, खुशनुमा स्थिति बनाओ। जो व्यक्ति जैसा है उसके स्वभाव संस्कार को समझ करके उसके साथ व्यवहार में आओ।
बिल्कुल।
नहीं दे रहा है तो उसको डोंट केयर करो।
बिल्कुल। और इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि मेहनत नहीं लगेगी, मुझे रूहानी मुस्कान ही मुस्कुराना है, कुछ भी हो जाए मुझे अपनी मुस्कान छोड़नी नहीं है। सब कई बार परमात्मा कहते हैं कि कुछ भी हो जाए खुशी ना जाए, तो रूहानी मुस्कान और खुशी, इन दोनों को थोड़ा सा स्पष्ट करें।
खुशी एक आंतरिक स्थिति है और आंतरिक स्थिति का दर्पण जो है वो चेहरा है। चेहरे पर मुस्कुराहट है, वो मुस्कान लोगों को अनुभव होती है। हम अंदर से खुश हैं तो चेहरा भी वो खुशनुमा दिखाई देना चाहिए, हर्षित दिखाई देना चाहिए, मुस्कुराता हुआ चेहरा हो। कई बार चेहरा अलग होता है और हम कहते हैं हम बहुत खुश हैं। मान लो हमसे अचानक कोई पूछ देता आप कैसे हैं, हम कहें हम ठीक हैं, खुश हैं, संतुष्ट हैं।
हम्म।
संतुष्टता के आधार से खुशी का अनुभव अंदर होता है, लेकिन आंतरिक अगर खुशी है, हमने कुछ प्राप्त किया है, हम अतीन्द्रिय सुख का अनुभव कर रहे हैं, हमें सब प्राप्तियों से संपन्नता का अनुभव है और अंदर अंदर बहुत आत्मा प्रफुल्लित है, खुश रहती है, लेकिन उसका प्रत्यक्ष सबूत क्या है? उसका प्रत्यक्ष सबूत है उसका चेहरा, और वो चेहरे पर कोई जिस्मानी मुस्कुराहट नहीं है जैसे लोग हंसते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन रूहानियत की मुस्कुराहट है। जैसे मंदिरों में हम जाते हैं तो देवी देवताओं के चित्र देखते हैं, चित्रों को देख कर के लगता है उनके चेहरे पर मुस्कुराहट है, जबकि जड़ मूर्ति है। ऐसा चेहरा चित्रकारों ने बनाया है कि उनका चेहरा देख से ये लगता है कि मुस्कुरा रहे हैं, बड़े खुश हैं, अंदर से खुश हैं तो बाहर से चेहरा मुस्कुरा रहा है। तो परमात्मा कहते हैं आप बच्चों के चेहरे पर वो रूहानी मुस्कान दिखाई देनी चाहिए, लोगों को लगे कि हाँ इनके पास सब कुछ है, ये प्रसन्नचित आत्माएं हैं, कोई भी प्रकार का व्यर्थ और नेगेटिव इनके मन में नहीं चलता है।
हम्म।
अगर व्यर्थ और नेगेटिव है तो चेहरा मुस्कुरा नहीं सकता। इसलिए परमात्मा कह रहे हैं रूहानी मुस्कान आपके चेहरे पर दिखाई देगी तो सब आत्माओं को सहयोग मिलेगा, सब आत्माएं आपके समीप आएंगी और हर एक आत्मा को ये होगा ये अपने हैं, अपनत्व की फीलिंग आएगी। इसलिए परमात्मा कहते हैं बच्चे आपके चेहरे पर कभी भी टेंशन के चिन्ह न हो, सदा मुस्कुराते रहो, रूहानियत में रहो और अंदर से खुश रहो।
बिल्कुल भाई साहब, आज हमने अंदर की सच्चाई, सफाई और अपने इज़ी नेचर के महत्व को बहुत ही विस्तार पूर्वक समझा। स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ओम शांति।
दर्शकों, आज के महावाक्यों में परमात्मा ने कहा कि ईश्वरीय मदद लेने का आधार है सच्ची दिल, साफ दिल, जरा भी चतुराई ना हो। परमात्मा ने कहा कि साफ दिल अर्थात जिसके स्वभाव, संस्कार, मनसा संकल्प में जरा भी किचड़ा ना हो। परमात्मा ने कहा कि सर्व का स्नेही बनने के लिए हमें अपनी नेचर को इजी बनाना है। इज़ी नेचर अर्थात जैसा समय, जैसा सरकमस्टांस, वैसे स्वयं को मोल्ड कर देना। दर्शकों, आज के महावाक्यों से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और अव्यक्त वाणी के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, इन दो बातों का अटेंशन रखो। सच्चाई और बुद्धि की लाइन क्लियर रहे। लाइन में डिस्टरबेंस और कट ऑफ हो तो बापदादा से एक्स्ट्रा शक्ति, मदद और दुआएं नहीं मिल सकती। इज़ी नेचर की परिभाषा, जैसा समय, जैसा व्यक्ति, जैसा सरकमस्टांस, उसको परखते हुए अपने को मोल्ड कर सके, मिलनसार हो सके। टू मच आर्टिफिशियल भी नहीं, साथियों में साथी बन और बड़ों से रिगार्ड से चल सके।
कई सोचते हैं किसी को बहुत तो किसी को कम सहयोग मिलता है, क्यों? बाप कहते हैं बाप सागर है, जितना लेने चाहो लो, भंडारे में ताला नहीं है।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratan at godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता ब्रह्मा कुमारीज ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए godlywood studio से संपर्क करें।